दैनियल एक सेल के अदर बन था और उसके उपर कॉगनिटिव टेस्ट हो रहा था दैनियल को कोई इंटेरोकेट कर रहा था और दैनियल उसके सवालों के जवाब दे रहा था दैनियल एक पुरादे दिन की याद करता है और यहाँ से फ्लेश बैक शुरू होता है वैली टाउन के अंदर सभी लोग वैली टाउन को बिल्ड कर रहे थे दैनियल मॉर्गन को सूप सर्व करता है दैनियल अपने इंटेरोकेटर को बताता है कि अगर उसने और मॉर्गन ने पहले ही लोगों को बता दिया होता कि वो लोग कम्मिनेटी के अंदर क्या काम करने वाले हैं तो लोग कभी भी उनकी कम्मिनेटी को जॉइन नहीं करते ग्रेस मॉर्गन को बुलवा लेती है डैनियल अपने इंटेरोगेटर को बताता है कि वो सभी लोगों को अपने साथ पाकर बहुत ज़्यादा खुश था चारली वैली टाउन को गार्ट कर रही थी वो डैनियल को आकर इंफॉर्म करती है कि उन लोगों के विजिटर्स वहाँ पर बहुत चुके हैं शैरी रोली के साथ स्वेट रेक पे बैटकर वहाँ पर आ जाती है सारा स्ट्रेंड और सैमेल भी वहाँ पर बहुत चाते है स्ट्रेंड नोगों को बताता है कि उसके ग्रूप को उस एरिया में बहुत सारे स्पुरे पेंट की बोटल्स मीली है स्ट्रेंड टैंक टाउन पे हमला करने वालों के बारे में अभी भी बहुत ज़्यादा चिंतित था वो इस बारे में मॉर्गन से बात करता है कि रिबेल क्रूप अभी भी बाहर मौजूद है मॉर्गन ने रिबेल क्रूप से लडने के लिए ही उन सबी लोगों को कम्यूटी में बात करने के लिए बुलाया था डैनियल अपने इंटरोकेटर को बताता है कि उस दिन के बात से बहुत कुछ बदल गया था ग्रेस डैनियल को अपनी फीलिंग बताती है और डैनियल उसके बेबी को फील करता है डैनियल अपने इंटरोकेटर को बताता है कि वो वैली टाउन को एक ऐसी कम्यूनिटी के रूप में ग्रो करना चाता था जहाँ पर ग्रेस की बेबी का फ्युचर सिक्योर हो दैनियल अपने इंटेरोकेटर को बताता है कि उन लोगों ने शैरि और स्ट्रेंट के गॡूप के व Abg टाउन के अंदर खुसने से पहले उन सभी लोगों के वैपन्स डिपॉसिट कर लिये थे दैनियल इंटेरोकेटर को बताता है कि वहाँ पर उन लोगों ने हर एक वैपन को लॉग इन करके लॉग कर दिया था जिसकी एक चाबी मॉरगन के पास और एक चाबी डैनियल के पास थी स्ट्रेंड डैनियल के लिए स्केट मार्ट को लेकर आये था वो उसे डैनियल को हैंड ओवर कर देता है चारली मॉर्गन के पास पहुंचती है और उसे बताती है कि ग्रेस को उस वक्त उसकी मदद की जरूरत है ग्रेस को बहुत ज़ादा काट्रेक्शन्स हो रहे थे मौरकन और डैनियल दोनों ही उसके पास पहुँच जाते हैं सारा ग्रेस को चेक करती है सारा उन लोगों को बताती है कि जो उनको वहां तक पहुचने में एक दिन का समय लगेगा सारा को ग्रेस को चेक करने के लिए एक फेटल मॉनिटर की जरूरत थी मौरकन फेटल मॉनिटर की लोकेशन जानता था मौरकन डैनियल को वैली डाउन का ध्यान रखने के लिए कहता है और फेटल मॉनिटर को लेने के लिए स्वेट रख को लेकर वहां से चला जाता है मौर्टन के जाने के पार डैनियल सभी क्रूप्स की एक मीटिंग बुलाता है और उन सभी लोगों से एनिमी के बारे में बात करने लग जाता है डाकोटा सभी लोगों को बताती है कि उसने वरजीना के मुझ से सुना था कि रिबेल क्रूप के लोगों के सामने नहीं आया करते थे सभी लोग रिबेल क्रूप के बारे में बात करने लग जाते है डैनियल अपने इंटेरोगेटर को बताता है कि मीटिंग में मौझूद कोई भी गदार हो सकता था तब ही वैली टाउन में एक एकस्पलोशन होता है डैनियल सभी लोगों के साथ उस जगे पर बहुँच जाता है वो देखता है कि किसी ने डैनामाइट को सेट करके एकस्पलोशन किया था शेरी सस्पेक्ट करती है कि ये किसी अंदर के आदमी का काम था एकस्पलोशन के आवाज सुनकर बहुत सारे जॉबीस वैली टाउन के बहार आ जाते हैं शेरी और स्ट्रेंड दोनों ही डैनियल से अपने वैपन्स मागने लग जाते हैं डैनियल उन लोगों को मॉर्गन के आने तक रुखने के लिए कहता है डैनियल अपने इंटेरोकेटर को बताता है कि वो समय उसके लिए बहुत ज़्यादा खराब था और आगे के लिए उसे पूरी तरह से तयार रहना था डैनियल वैपन डिपोर्ट के पास बहुत जाता है डैनियल वैपन डिपोर्ट को खोल कर चेक करता है वो देखता है कि explosion के time किसी ने वहाँ मौजूद सभी weapons को चोरी कर लिया था जांबीज डैम के चारों और एकटा होना शिरू हो गए थे डैनियल बाहर मौजूद जांबीज को देखता है और वो grace को जाकर बताता है कि valley town अब उसके लिए safe नहीं रहा डैनियल अपने interrogator को बताता है कि उसको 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 weapons ढूडने की जरूरत थी क्योंकि उन लोगों को जांबीज का सामना करना था डैनियल चारली के साथ मिलकर सभी लोगों के tent में weapons को खोचने लग जाता है चारली weapons को खोचने के लिए रोली के tent पे पहुँच जाती है रोली चारली को अपने टेंट पे देखकर चिलाने लग जाता है डैनियल चारली को एक एस्क्यूस देकर बचा लेता है डैनियल अपने इंटेरोगेटर को बताता है कि वो वैपन्स को खोचने लग जाता है डैनियल अपने interrogator के सामने कबूल करता है कि उसी ने कोई जॉंबीज को tunnel gate के entrance से अंदर आने दिया था जिससे कि वो weapon चुराने वाले को पकड़ सके क्योंकि जॉंबीज को देखकर कोई ना कोई अपने weapon को use करता डैनियल स्ट्रेंड को gun चलाते हुए देखता है और वो स्ट्रेंड के पास जाकर उससे weapons की चोरी के बारे में बात करता है डैनियल तुरंती स्ट्रेंड को Excel के अंदर बंद कर देता है और वो उससे बाकी weapons के बारे में पूछने लग जाता है स्ट्रेंड डैनियल को बताता है कि उसने एक कन अपने पास छुपा कर रखी हुई थी लेकिन वो वहाँ माजूद किसी भी वैपन के बारे में कुछ भी नहीं जानता डैनियल क्योंकि पहले सी ही स्ट्रेंड के उपर भरोसा नहीं करता था वो से धबकाने लग जाता है जॉंबीज वैली टाउन के इनर केट तक पहुच जाते हैं वहाँ मौजूद सभी लोग जॉंबीज को देखकर बहुत बुरी तरह से घबरा जाते हैं और उनका सामना करने के लिए एक दूसरे के और देखने लग जाते हैं डैनियल उन लोगों की पोजिशन को देखता है और वो इस ट्रेंड को एक बार फिर से वैपन्स के लिए धबकाने लग जाता है स्ट्रेंड डैनियल को बताता है कि वो वैपन्स के बारे में कुछ भी नहीं जानता उन दानों को तबी बाहर से आती हुई गनफायर की आवाज सुनाई देती है मॉर्गन वैली टाउन के बाहर स्वेटवेंड लेके आ चुका था उसने स्वेटवेंड की मदद से वहां मौजूद सभी जांबीस को मार डाला था स्ट्रेंड डैनियल से पूसता है कि वो वैली टाउन को बचाने के लिए इतना ज़्यादा डैस्परेट क्यों था डैनियल अपने इंटेरोकेटर को बताता है कि वो अफेलिया के लिए लास एंजलेस में एक अच्छा घर चाता था और हो वैली टाउन को उसी गर के रूप में देखा करता था मार गन को डैनियल से ग्रेस और चार Trade के फिशिंग शेक पर जाने के बारे में पता चलता है वो ग्रेस के पास चला जाता है मार गन को वहांपर ग्रेस और चार्ली नहीं मिलते वो रेडियो पर डैनियल से कांटेक करता है और उसे वहाँ पर ग्रेस और चारली के ना होने के बारे में इंफॉर्म करता है डैनियल मॉर्गन के पास पहुँच जाता है सारा और जैकॉब दोना ही मिलकर जंगल में ग्रेस को ढूँडने लग जाते हैं आखिर में वो लोग ग्रेस के पास पहुच जाते हैं सारा ग्रेस को फीटल मॉनिटर से चेक करती है डैनियल ग्रेस से पूसता है कि वो फिशिंग शेक तक क्यों नहीं गई थी ग्रेस और चारली दोना ही डैनियल को बताते हैं कि उसने उन लोगों को कैवरंड की और भेजाता फिशिंग शेक के बारे में उन्हें कुछ भी नहीं पता था चारली डैनियल का मार्क किया हुआ मैप भी दिखाती है जिसमें डैनियल ने कैवरंड को मार्ग किया था लियोसियाना तभी मॉर्गन से रेडियो पर कार्टेक करती है और उसे बताती है कि उन लोगों को वैपन्स मिल चुके है मॉर्गन के पूछने पर लियोसियाना उसे बताती है कि उन लोगों को वैपन्स डैनियल के शेट के अंदर मिले थे मॉर्गन के पूछने पर डैनियल उसे बताता है कि किसी ने उसको फसाया है लेकिन डैनियल अपनी इस बात को कहकर खुदी कन्फ्यूस हो जाता है मॉर्गन डैनियल को किसी से बात करने के लिए सजेस्ट करता है एक बार फिर से प्रेसेंट में आते हैं, डैनियल सेल के अंदर बैठा हुआ था, जोन as a psychologist उसे interrogate कर रही थी, जोन डैनियल के उपर कुछ psychological test perform करती है, जोन सभी लोगों को बताती है कि डैनियल की problem psychological है और वो चीज़ों को भूल जाता है, जोन सभी लोगों को बताती है कि उस इलाज करेगी, शेरी अपने ग्रूप के साथ और स्ट्रेंड अपने ग्रूप के साथ फैली टाउन को छोड़ने की तैयारी करने लग जाते हैं, तब ही डोकोटा और लोगों के पास दौरती हुई आती है, उसे याद आया था कि उसने एक बार वरजीनिया की बात सुनी थ कि रिबेल क्रूप कहीं अंडर्गराउंड में रहा करता है, वरजीनिया ने रिबेल क्रूप का पता लगाने के लिए कुछ स्काउट्स भी भेज़े थे, डाकोटा और लोगों की लोकेशन के बारे में जानती थी, वो इस ट्रेंड और शेरी के साथ उस लोकेशन को शेयर कर देती है, ड्वाइड डाकोटा के मुझ से उस लोकेशन के बारे में सुनता है, और वो रियलाइस करता है कि वो डलास के बारे में बात कर रही थी, जहाँ पर उसका और ल का लॉरा के क्रूप से सामना हुआ था, लियूसिया ना, वैस, अलीशा और ल, चारो ही उस लोके तरहे